Hello students, welcome to our channel. Students, आज हम आपसे बात करने वाले हैं चैप्टर नंबर सेकंड आहार एवं पोषण के सेकंड लेक्चर के बारे में। फर्स्ट लेक्चर इससे पहले बनाया जा चुका है, यदि आपने नहीं देखा है तो हमारी यूट्यूब पर जाकर प्लेलिस्ट पर देख सकते हैं और वीडियो के लास्ट में एंड बटन पर भी आप देख सकते हैं। स्टूडेंट्स, क्वेश्चन हमारा सॉइलिंग किसे कहते हैं, इसके कोई तीन लाभ लिखिए। What is called soiling system and write any three benefits. तो स्टूडेंट्स इसके तीन बेनिफिट्स भी बताना है। तो सॉइलिंग एक्चुअल में होता क्या है, पेपर में पूछा जाता है कि भाई सॉइलिंग क्या है। तो स्टूडेंट्स, सॉइलिंग हरे चारे की फसल को हम खेत में उगाते हैं और उसे काट कर लाकर जानवरों को खिलाते हैं। बोले सर कैसी जगह में, जहां पर स्टूडेंट्स ठीक है चारागाह ना हो, जहां पर आपने देखा होगा गांव वाले सारे जानवरों को छोड़कर ठीक है चारागाह लेकर जाते जहां जानवरों को चराते। लेकिन जब शहरों की यदि हम बात करें या हम बात करें दूध डेयरी वालों की, जो बड़ी बड़ी फार्म में दूध के लिए बहुत सारी गाय भैंसों को पाला जाता है, तो वैसी जगह में चारा के लिए चारागाह ले जाया नहीं जाता, चारा चारा चराने के लिए, उनको खिलाने के लिए। तो सर क्या करते हैं, बोले सर वो लोग खेतों में बरसीम लगा देते हैं या लोबिया लगा देते हैं या कोई भी हरी घास लगा देते हैं। वो खेतों में लगाते हैं, क्यों? क्योंकि उन्हें काट कर लाकर जानवरों को खिलाते हैं। तो जो जानवरों को खेत से काट कर लाकर जो घास खिलाई जाती है, ठीक है, पीसेस बनाकर या डायरेक्ट, उसे हम लोग सॉइलिंग कहते हैं। तो स्टूडेंट्स डेफिनेशन क्या बनेगी हमारी, तो डेफिनेशन होगी स्टूडेंट्स सॉइलिंग हरे चारे की फसल उगाकर खेत से ताजा काट कर लाते हैं, मतलब ताजी जो हम घास लेकर आते हैं पशुओं को खिलाना ही सॉइलिंग कहलाता है। जहां चारागाहों की कमी हो तथा अच्छी किस्म का चारा ठीक है सॉइलिंग के माध्यम से उगाया जाता है, जैसे कि बरसीम हो गया हमारा, बदुधारू पशु पाले जाते हैं, ठीक है, वहां पर इस विधि का उपयोग करते हैं। मतलब growing green fodder crops and cutting fresh fodder from the yield and feeding it to animal is called soiling system, where there is a shortage of pasture and good quality fodder is grown and milch animal are reared, this method is used. ठीक है, वहां पर इस मेथड का यूज किया जाता है जहां पर हमें अच्छी तरीके से घास नहीं मिल पाती तो हम खेतों में घास लगाते हैं और डेली ताजा घास जानवरों को ले, ले, के लिए लेकर आते हैं। बोले यस सर, क्लियर है हमें। आ, इसी का सेकंड पार्ट स्टूडेंट्स, इसके कोई तीन लाभ यदि हम बात करें इंपॉर्टेंस ऑफ सॉइलिंग के, ठीक है, तो सॉइलिंग का महत्व क्यों है स्टूडेंट्स? बोले सर पशुओं को ताजा पौष्टिक चारा प्राप्त हो जाता है, ठीक है, जिसमें ज्यादातर आपको पोषक तत्व देखने को मिलेंगे। हरा चारा होगा तो ताजा होगा तो उसमें पोषक तत्व ज्यादा होंगे। एनिमल्स गेट फ्रेश एंड पौष्टिक Feeds, ठीक है, दोनों चीजें मिल जाएंगी। चारे का उत्पादन प्रति हेक्टेयर अधिक होता है, यदि हम चारा लगाएंगे तो वो ज्यादा मात्रा में होगा, ठीक है, और उसे हम काट कर उसमें फिर से पानी देकर फिर से उसको ग्रोथ कर सकते, तो यहाँ पर जो है हरे चारे का प्रोडक्शन ज़्यादा होगा चारागाह की अपेक्षा, क्योंकि इसे हम हमारे संरक्षण में, ठीक है, आ, पानी देंगे, खाद देंगे और इसका यूटिलाइज ज़्यादा होगा।
तो हरे चारे का उत्पादन प्रति हेक्टेयर स्टूडेंट्स अधिक होता है, मतलब the production of fodder is more than per hectare, ठीक है। नॉर्मल लगाने की अपेक्षा जो ऑटोमेटिक होता है उसकी अपेक्षा हम जब लगाते हैं तो ठीक है हमें प्रोडक्शन ज़्यादा मिलता है। खेत की फेंसिंग कराने की आवश्यकता नहीं पड़ती क्योंकि आपका जो पूरा चारागाह आप जो तैयार करोगे, ठीक है, उसमें फेंसिंग की जरूरत नहीं होगी क्योंकि ऑलरेडी उसमें क्या लगी होगी, घास लगी होगी। तो fencing of the field is not required, क्योंकि यदि आपने अपने डेयरी फार्म के पास में ही, ठीक है, आपने ये बनाया हुआ है, ठीक है, सॉइलिंग सिस्टम बनाया हुआ है, आपने चारा लगाया हुआ है, तो जानवरों को आप डायरेक्ट भी खेतों में छोड़ सकते हैं, ठीक है, दोनों तरीके से। तो बोले सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा, हे किसे कहते हैं, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पेपर में कई बार पूछा जा चुका है। हे किसे कहते हैं, इसके इंपॉर्टेंस लिखना है। तो what is hay and its importance. तो स्टूडेंट्स सूखी घास या अन्य पत्ते जो जानवरों के चारे के रूप में हम उपयोग करते हैं, ठीक है, उसे हम लोग सूखी घास कहते हैं। बोले सर आमतौर पर, ठीक है, सामग्री को हरे रहते हुए खेतों से काटा जाता है। हे जो होता है हमारा, ठीक है, जब हरी अवस्था में होता तो उसे काट लिया जाता है, ठीक है, और फिर या तो उसे खेतों में सुखा लिया जाता है या तो यांत्रिक रूप से उसे गर्म हवा के द्वारा सुखाया जाता है। मतलब खेतों से हरा चारा काटो, उसको सुखा लो और उस सूखी वाली घास को जानवरों को खिलाना हे कहलाता है। क्योंकि सूखी घास जब आ, हरी घास जब क्या हो जाएगी, सूख जाएगी, ठीक है, तो उसे हम बाद में भी यूज कर सकते हैं जब हमारे पास चारा पर्याप्त ना हो। तो खेतों से हरा चारा काट लिया जाता है, ठीक है, उसको आ, खेतों में ही सुखा लिया जाता है और उसे स्टोर करके रख लेते हैं और उसको फिर खिलाया जाता है। वो सर विशिष्ट घास जैसे, ठीक है, टिमोथी, ठीक है, अल्फा अल्फा और तीपतिया घास इसमें आते हैं, ठीक है। Dried grasses and other foliage used as animal feed, usually the, ठीक है, material is cut in the field while still green, जब वो ग्रीन अवस्था में हो, and then either dried in the field और, ठीक है, mechanically dried by forced hot air, ठीक है। टिपिकल हे क्रॉप्स आर, ठीक है, टिमोथी, ठीक है, टिमोथी, अल्फा अल्फा और, ठीक है, क्लोवर मतलब तीपतिया, ठीक है, आप उसका सेम नाम भी लिख सकते हैं। तो उसे हे कहा जाता है स्टूडेंट्स। बोले सर हे के इंपॉर्टेंस क्यों है, हे को हम लोग, ठीक है, किस पर्पज से, ठीक है, पाल रहे हैं। तो स्टूडेंट्स हे के यदि हमसे इंपॉर्टेंस पूछे जाए कि भाई इसके महत्व क्या क्या है, तो स्टूडेंट्स पाचक तत्वों की मात्रा अन्य प्रकार के चारों से अधिक होती है, क्योंकि जो नॉर्मल चारा होता है जब वो सूख जाता है, ठीक है, तो उसमें पोषक तत्व कम हो जाते हैं, ठीक है, लेकिन जो हे होता है जब हरी अवस्था में तोड़ा जाता है तो उसके अंदर पोषक तत्व मौजूद होते हैं। तो digestive elements are more is, ठीक है, quantity than other types of fodder. जो अदर टाइप्स के फुडर होते हैं उससे ज्यादा इसमें हमें पोषक तत्व देखने को मिलते हैं जो डाइजेस्टिव होते हैं, ठीक है। बोल सर सेकंड फलीदार हे में, ठीक है, जो फलीदार होते हैं मतलब जो लेग्यूमिनेसी क्रॉप होती है, फली वाली जो फसलें होती है, हे में पाच्य प्रोटीन उचित मात्रा में उपलब्ध होता है। तो जितनी भी लेगुमिनेसी फसलों से यदि हम इससे चारा बनाते हैं, ठीक है, सुखाकर उसका, ठीक है, तो उसमें ज़्यादातर हमें पाच्य प्रोटीन मिलता है। Digestive protein is available in proper amount in legume hay, ठीक है, लेगुमिनेसी हे में ज़्यादातर हमें देखने को मिलता है। थर्ड नंबर का पॉइंट है स्टूडेंट्स, हे अधिक स्वादिष्ट एवं पाचक होती, क्योंकि हरी अवस्था में तोड़ ली जाती है तो जो सूखा चारा होता है उसकी अपेक्षा में उसका टेस्ट काफ़ी अच्छा होता है और वो डाइजेस्टिव भी होती, पाचक भी होती है। Hay is more tasty and digestible, ठीक है, तो ये आपका यहाँ पर क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है स्टूडेंट्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट्स हमारा साइलेज के कोई पांच लाभ लिखिए। हालांकि पेपर में तीन ही लाभ आपसे पेपर में पूछे जाते हैं। Write any five advantage of silage. Silage का एडवांटेज हमें लिखना है, फाइव एडवांटेज। तो साइलेज बनाने की विधियां या साइलेज बनाने से क्या लाभ है वो भी आपको पेपर में पूछा जा सकता है। साइलेज चारा संरक्षण एवं भंडारण का उत्तम तरीका है कि भाई आप घास को संरक्षित करके रख सकते हैं, जब घास नहीं होती है उस समय साइलेज को खिलाया जा सकता है, जिससे हमेशा हरा चारा उपलब्ध रहता है। क्या होता है स्टूडेंट्स, जब ये साइलेज बनाया जाता है तो मक्का, ज्वार ऐसे पौधों का साइलेज तैयार किया जाता है। तो जब मक्का स्टूडेंट्स हरी अवस्था में होगी, जब वो 60 से 70 परसेंट हरा उसका स्टेम हो, उसका तना हो, ठीक है, मक्के का, और 30 से 40 परसेंट उसका तना जो हो सूखा हो, उस समय मक्के को तोड़ लिया जाता है, उसके छोटे छोटे पीस बना लेंगे उसको कट करके, ठीक है, और उसको, ठीक है, एक गड्ढे में लगभग 40 से 45 दिनों तक उसे हम ढककर रखते हैं, ऊपर से पॉलीथीन कवर कर देते हैं नीचे से, ठीक है, हम उसको कवर करके रखते हैं जिससे वो जो चारा है, ठीक है, उसका मॉइस्चर खत्म हो जाए और उसमें पानी ना लगे और ना तो बाहर का एटमॉस्फेयर लगे, तो उससे साइलेज बन जाता है। तो जब आ, चारा नहीं हो पाता है उपलब्ध, उस समय हम साइलेज को जानवर को खिला सकते हैं। बहुत ही पाचक होता है और बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक भी होता है और उसका काफ़ी ज़्यादा हमें यूज़ मिलता है और प्रोडक्शन भी अच्छा खासा मिल्क का देखने को मिलता है उसको खिलाने के बाद। तो silage is the best best method for fodder, ठीक है, conservation and storage so that green fodder can be kept available at a all time, ठीक है। जब हरा चारा नहीं हो पाता उस समय साइलेज हरे चारे का काम करता है, जिससे हमें, ठीक है, वर्ष भर मतलब साल भर हमें हरे चारे की कमी नहीं होती है। साइलेज बनाकर फसल के सभी पोषक तत्वों को नष्ट होने से बचाया जा सकता है, ठीक है। भूसा या कड़वी बनाने में अधिकांश, ठीक है, पौष्टिक तत्व जो हो जाते हैं नष्ट हो जाते हैं। भूसा क्या होता है स्टूडेंट, सूखने के बाद होता है जिससे पोषक तत्व नष्ट हो जाते हैं, लेकिन साइलेज जब हरी अवस्था में होता है तो उसमें बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जो हमें जानवरों को मिल जाते हैं क्योंकि वो हरी अवस्था में होता है। तो by making silage all the nutrition elements of the crops can be saved from destruction. In making straw और bitter most of the nutrition are destroy, ठीक है। तो क्या होता है स्टूडेंट्स, साइलेज काफी बेटर होता है सूखे चारे से और कड़वी की अपेक्षा, ठीक है। थर्ड नंबर का स्टूडेंट्स, सूखे चारे की तरह साइलेज में आग पकड़ने की संभावना नहीं होती क्योंकि साइलेज जो होता है, ठीक है, वो हरी अवस्था में होता है तो उसमें आग लगने के चांसेस थोड़े कम होते हैं। अतः कम स्थान में ही आ, काफी समय के लिए चारा संरक्षित किया जा सकता है और इसे हम लोग काफी ज़्यादा प्रिजर्व करके रख सकते हैं। Like dry fodder there is no possibility of catching fire in silage, so fodder can be preserve for a long time in less space. Come जगह में ज़्यादा दिनों तक इसको स्टोर करके रखा जा सकता है स्टूडेंट्स, याद रखिएगा आप लोग। चलिए इसके थर्ड पॉइंट ही पेपर में पूछे जाएंगे, लेकिन फोर्थ और फिफ्थ पॉइंट भी देख लेते हैं हम लोग, ठीक है। एनी थ्री आपको करना होगा पेपर में। फोर्थ पॉइंट है, खरपतवारों का उपयोग भी साइलेज की तरह हो सकता है। तो स्टूडेंट्स कुछ खरपतवार जो खेतों में घास उग जाती हैं उन्हें भी हम कट करके साइलेज बना के, ठीक है, स्टोर करके रख सकते हैं काफ़ी लंबे समय तक। तो खरपतवार जो हमें खेतों में परेशान करते हैं, हम कीटनाशक डालते हैं, इससे अच्छा है कि हम उसे काट कर उसका साइलेज बना के रख सके, जिससे गर्मी के समय में जब हमें हरी घास नहीं मिलती है तो हम साइलेज को जानवरों को खिला सकते हैं। साइलेज मतलब स्टूडेंट्स, ठीक है, हरा चारा ही होता है जो लगभग 60 से 70 परसेंट हरी घास होती है, उसे काट के छोटे छोटे पीसों में स्टोर करके ढककर रख लेते हैं हम लोग, ठीक है, जमीन के अंदर, और उसे हम 40 से 45 दिन बाद ही निकालकर फिर जानवरों को, ठीक है, उसको हल्की सी हवा देकर फिर खिलाते हैं, ठीक है। Weeds can also be use to prepare silage, मतलब घासों को भी खरपतवार, जो खरपतवार होती है स्टूडेंट्स या जो हमारी घास होती है उसे भी साइलेज के फॉर्म में यूज किया जा सकता है। और फिफ्थ पॉइंट आपका लास्ट पॉइंट, साइलेज में हरे चारे के सभी गुण जैसे रसीलापन, हरापन, क्योंकि भाई हरा होगा तो टेस्ट जरूर आएगा, उसमें हरापन होगा, ये आदि विद्वान रहते हैं तथा किसी भी प्रकार की सड़न या दुर्गंध नहीं आती है यदि वो अच्छा साइलेज बना है तो, ठीक है। और यदि साइलेज बनाते समय कोई गड़बड़ी हो गई है, उसमें पानी चला गया या उसका जो पॉलीथीन कवर ढककर रखे, यदि वो सही तरीके से नहीं ढका हुआ है तो साइलेज आपका खराब हो जाएगा। क्योंकि साइलेज बनाने के लिए स्टूडेंट्स हमें क्या करना होता है, एक गड्ढा बनाना होता है जमीन पर, ठीक है, और उसको पूरा भरना होता है, ठीक है, हरी घास से पूरा काट काट के छोटी छोटी हरी घास इसमें भर देते हैं और ऊपर से पॉलीथीन कवर, नीचे से थोड़ा सा, ठीक है, भूसा वगैरह आजू बाजू में भी पॉलीथीन लगा देते हैं, जिससे, ठीक है, मॉइस्चर ना जा सके, नमी ना जा सके वो उस गड्ढे में, पता चले गड्ढे में पानी भरा गया, ठीक है, या हवा बाहर निकल रही है या बाहर की हवा अंदर जा रही है, उसको मौसम का कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। और आप 45 दिन बाद उसे घास को निकाल लो बाहर और उससे जो हमें, ठीक है, साइलेज तैयार हो जाता है, उसे हम साइलेज कहते हैं। जो हरी घास दबी रहती 40 से 45 दिन तक एक गड्ढे में, जब उसे हम बाहर निकाल लेते हैं तो वो हमारा साइलेज हो जाता है, जो हम थोड़ा सा हवा देकर या थोड़ा सा सुखाकर 2-4 दिन के बाद में जानवरों को खिलाते हैं और वो हरे चारे का काम करता है। तो ऑल दी, ठीक है, qualities of green fodder like, ठीक है, जूसीनेस, ठीक है, रसीलापन होता है, ग्रीननेस, ठीक है, हरापन होता है, एक्सेट्रा रिमेन, ठीक है, learn in silage and there is no rot and odour, ठीक है, इसमें से कोई आपको सड़न और दुर्गंध नहीं आती है स्टूडेंट्स। तो ये था हमारा आज का वीडियो। ऐसे ही वीडियो हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, क्योंकि आपको यहाँ पर इलेवंथ एग्रीकल्चर, ट्वेल्थ एग्रीकल्चर के सभी सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। लेकिन यदि आप स्टूडेंट्स किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे आप, ठीक है, बीएससी करने के लिए आईसीआर की तैयारी कर रहे हैं, या आप पीएटी की तैयारी कर रहे हैं, या आप एमएचटी सीईटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, या आप BHU की तैयारी कर रहे हैं स्टूडेंट्स, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ठीक है। और आप हमारी कोचिंग के माध्यम से बहुत ही कम फीस में आप कोचिंग कर सकते हैं, ठीक है, तो जिससे आपका सिलेक्शन हो जाएगा, जिससे आप बीएससी एग्रीकल्चर में एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ही कम फीस है, आप एक दिन डेमो क्लास लगाकर देख सकते हैं। हमारी क्लास जो चलती है स्टूडेंट्स वो चलती है गूगल मीट एप्लीकेशन पर, तो आप जरूर हमें व्हाट्सअप पर मैसेज कर सकते हैं इस नंबर पर और एक दिन फ्री डेमो क्लास लगाकर देख सकते हैं। और क्लास पसंद आने पर बहुत ही कम फीस जमा करके आप क्लास कंटिन्यू कर सकते हैं। क्लासेस आपकी स्टूडेंट्स जब तक पेपर ना हो जाए तब तक आपको क्लासेस दी जाएंगी किसी भी एग्जाम के लिए। तो मिलेंगे फिर ऐसी ही अन्य वीडियो में। Bye bye and take care.